om shanti. सुनते हैं आज 31 अक्टूबर 2024 की साकार मुरली। मीठे बाबा ने कहा, मीठे बच्चे, ऑर्डर करो कि हे भूतों, तुम हमारे पास आ नहीं सकते। तुम उनको डराओ तो वह भाग जाएँगे। है ना बाबा किन भूतों की बात कह रहे? पाँच विकार रूपी भूतों को। बाबा कहते, शक्तिशाली बन के उनको चैलेंज करो, उनको डराओ तो पाँचों विकार पास नहीं आ सकेंगे। या तो जब हम उनसे डरते हैं तब वो हमें डराते हैं, अपना शिकार बनाते हैं, या दूसरा, जब हमने उनको अपना बना के अपने साथ रख लिया है तो वो हमें परेशान करते हैं। तो ना तो उनको अपना बनाना है, ना उनसे डरना है। आज की मुरली से प्रश्न है, ईश्वरी नशे में रहने वाले बच्चों के जीवन की शोभा क्या है? बाबा ने उत्तर दिया, सर्विस ही उनके जीवन की शोभा है। जब नशा है कि हमें ईश्वरी लॉटरी मिली है तो सर्विस का शौक होना चाहिए, परंतु तीर तब लगेगा जब अंदर कोई भी भूत नहीं होगा। आज की मुरली से दूसरा प्रश्न है, शिव बाबा का बच्चा कहलाने के हकदार कौन है? उत्तर है, जिन्हें निश्चय है कि भगवान हमारा बाप है, हम ऐसे ऊँचे ते ऊँचे बाप के बच्चे हैं। ऐसे नशे में रहने वाले लायक बच्चे ही शिव बाबा का बच्चा कहलाने के हकदार हैं। अगर करेक्टर ठीक नहीं, चलन रॉयल्टी की नहीं, तो वह शिव बाबा का बच्चा नहीं कहला सकते। ओम शांति। शिव बाबा याद है? बाबा पूछते, स्वर्ग की बादशाही याद है? यहाँ जब बैठते हो तो दिमाग में आना चाहिए, हम बेहद के बाप के बच्चे हैं और नित्य बाप को याद करते हैं। याद करने बगैर हम वर्षा ले नहीं सकते। बाबा पूछते, काहे का वर्षा? पवित्रता का। तो उसके लिए ऐसा पुरुषार्थ करना चाहिए। कभी भी कोई विकार की बात हमारे आगे आ नहीं सकती। सिर्फ विकार की भी बात नहीं, एक भूत नहीं, परंतु कोई भी भूत आ नहीं सकता। ऐसा शुद्ध अहंकार रहना चाहिए। बहुत ऊंचते ऊंच भगवान के हम भी बच्चे ऊंचते ऊंच ठहरे ना। बातचीत चलन कैसी रॉयल होनी चाहिए। बाप चलन से समझते हैं, यह तो बिल्कुल ही वर्थ not a penny है। मेरा बच्चा कहलाने का भी हकदार नहीं। लौकिक बाप को भी नालायक बच्चे को देख अंदर में ऐसे होता है, यह भी बाप है। बच्चे जानते हैं बाप हमको शिक्षा दे रहे हैं, परंतु कोई कोई ऐसे हैं जो बिल्कुल समझते नहीं।
बेहद का बाप हमको समझा रहे हैं, वह निश्चय नहीं, नशा नहीं। तुम बच्चों का दिमाग कितना ऊंच होना चाहिए। हम कितने ऊंच बाप के बच्चे हैं, बाप कितना समझाते हैं। अंदर में सोचो हम कितने ऊंच तो ऊंच बाप के बच्चे हैं। हमारा करेक्टर कितना ऊंच होना चाहिए। जो इन देवी देवताओं की महिमा है वह हमारी होनी चाहिए। प्रजा की थोड़ी ही महिमा है। एक लक्ष्मी नारायण को ही दिखाया है, तो बच्चों को कितनी अच्छी सर्विस करनी चाहिए। इन लक्ष्मी नारायण दोनों ने यह सर्विस की है ना। दिमाग कितना ऊंचा चाहिए। कई बच्चों में तो कोई फर्क ही नहीं है, माया से हार खा लेते हैं तो और ही जास्ती बिगड़ जाते हैं। नहीं तो अंदर में कितना नशा रहना चाहिए। हम बेहद के बाप के बच्चे हैं। बाप कहते हैं सबको मेरा परिचय देते रहो, सर्विस से ही शोभा पाएंगे, तभी बाप के दिल पर चढ़ेंगे। बच्चा वह जो बाप के दिल पर चढ़ा हुआ हो। बाप का बच्चों पर कितना लव होता है, बच्चों को सिर पर चढ़ाते हैं, इतना मोह होता है, परंतु वह तो है हद का मायावी मोह, यह तो है बेहद का। ऐसा कोई बाप होगा जो बच्चों को देख खुश ना हो? माँ बाप को तो अथाह खुशी होती है। यहाँ जब बैठते हो तो समझना चाहिए बाबा हमको पढ़ाते हैं, बाबा हमारा ओबीडियंट टीचर है। बेहद के बाप ने जरूर कोई सर्विस की होगी, तब तो गायन है ना। कितनी वंडरफुल बात है, कितनी उनकी महिमा की जाती है। यहाँ बैठे हो तो बुद्धि में नशा रहना चाहिए। सन्यासी तो है ही निवृत्ति मार्ग वाले, उन्हों का धर्म ही अलग है। यह भी अब बाप समझाते हैं, तुम थोड़े ही जानते थे सन्यास मार्ग को, तुम तो गृहस्थ आश्रम में रहते भक्ति आदि करते थे, तुमको फिर ज्ञान मिलता है। उनको तो ज्ञान मिलने का है नहीं, है ना। सन्यासी ज्ञान में नहीं चल सकते हैं। हाँ, कोई ऐसी आत्मा जो देवी देवता घराने की है और सन्यास धर्म में चली गई है, वो आत्मा जरूर वापस आएगी। परंतु कोई ओरिजिनल सन्यास धर्म की आत्मा है ना, कभी भी देवी देवता बनने की पढ़ाई पढ़ेगी ही नहीं। बाबा कहते तुम कितना ऊंच पढ़ते हो और बैठे कितने साधारण हो नीचे। दिलवाड़ा मंदिर में भी तुम नीचे तपस्या में बैठे हो, ऊपर में बैकुंठ खड़ा है। ऊपर बैकुंठ को देख मनुष्य समझते हैं स्वर्ग ऊपर ही होता है। तो तुम बच्चों के अंदर में यह सब बातें आनी चाहिए कि यह स्कूल है, हम पढ़ रहे हैं। कहाँ चक्र लगाने जाते हो तो भी बुद्धि में यह ख्याल चले तो बहुत मजा आएगा।
बेहद के बाप को तो दुनिया में कोई नहीं जानते। बाप के बच्चे बनकर और बाप की बायोग्राफी को ना जाने, ऐसा भुट्टू कभी देखा? बाबा कहते न जानने के कारण कह देते वह सर्वव्यापी है। भगवान को ही कह देते आप ही पूज्य आप ही पुजारी। तुम बच्चों को अंदर में कितनी खुशी होनी चाहिए। हम कितने ऊंच पूज्य थे, फिर हम ही पुजारी बने हैं। जो शिव बाबा तुमको इतना ऊंच बनाते हैं, फिर ड्रामा अनुसार तुम ही उनकी पूजा शुरू करते हो। इन बातों को दुनिया थोड़ी ही जानती है कि भक्ति कब शुरू होती है। बाप तुम बच्चों को रोज रोज समझाते हैं। यहाँ बैठे हो तो अंदर में खुशी होनी चाहिए ना। हमको कौन पढ़ाते हैं? भगवान आकर पढ़ाते हैं। यह तो कभी भी सुना नहीं होगा, है ना। दुनिया में कोई सोच नहीं सकता कि भगवान भी आके पढ़ाते हैं। बाबा कहते वह तो समझते हैं गीता का भगवान श्री कृष्ण है तो श्री कृष्ण ही पढ़ाता होगा। अच्छा, श्री कृष्ण को समझो तो भी कितनी ऊंची अवस्था होनी चाहिए। एक किताब भी है मनुष्य मत और ईश्वरीय मत का, जगदीश भाई जी की लिखी हुई है। बाबा कहते देवताओं को तो मत लेने की दरकार ही नहीं है। मनुष्य चाहते हैं ईश्वर की मत। देवताओं को तो मत अगले जन्म में मिली थी जिससे ऊंच पद पाया, है ना। देवताओं को देवता बनाने वाली मत कौन सी है? श्रीमत। अभी तुम बच्चों को श्रीमत मिल रही है श्रेष्ठ बनने के लिए। ईश्वरी मत और मनुष्य मत में कितना फर्क है। मनुष्य मत क्या कहती है, ईश्वरी मत क्या कहती है। तो जरूर ईश्वरी मत पर चलना पड़े। कोई से मिलने जाते हैं तो कुछ भी ले नहीं जाते हैं, याद नहीं रहता किसको क्या सौगात देनी चाहिए। यह मनुष्य मत और ईश्वरी मत का कॉन्ट्रास्ट बहुत ज़रूरी है। तो मनुष्य थे तो आसुरी मत थी और अभी ईश्वरी मत मिलती है, उनमें कितना फर्क है। यह शास्त्र आदि सब मनुष्यों के ही बनाए हुए हैं। बाप कोई शास्त्र पढ़कर आते हैं क्या, है ना। बाबा कुछ हमें पढ़ के तो नहीं सुनाते। बाप कहते हैं मैं कोई बाप का बच्चा हूँ क्या, मैं कोई गुरु का शिष्य हूँ क्या जिससे सीखा हूँ, है ना। बाबा की अथॉरिटी ही अलग है, है ना। बाबा का ना तो कोई पिता है, ना माँ है, ना टीचर है, ना सतगुरु है, है ना। बाबा को दरकार ही नहीं, है ना। बाबा ही सबका माता पिता, टीचर, सतगुरु है। बाबा कहते तो यह भी सब बातें समझानी चाहिए। भले यह जानते हैं कि बंदर बुद्धि है, परंतु मंदिर लायक बनने वाले भी हैं। बाबा कहते है ना, मुझे पता है कि ये जो बच्चे जिनको मैं पढ़ा रहा हूँ, है ना, अभी कैसे हैं बंदर बुद्धि, पर बाबा कहते मुझे इनका भविष्य भी पता है कि यही मंदिर लायक भी बनते हैं। ऐसे बहुत मनुष्य मत पर चलते हैं, फिर तुम सुनाते हो हम ईश्वरी मत पर क्या बनते हैं।
वह हमको पढ़ाते हैं। भगवान वाच हम उनसे पढ़ने जाते हैं। हम रोज एक घंटा, पौना घंटा जाते हैं। क्लास में जास्ती टाइम भी लेना नहीं चाहिए। याद की यात्रा तो चलते फिरते हो सकती है। ज्ञान और योग दोनों ही बहुत सहज हैं। अल्फ का है ही एक अक्षर। भक्ति मार्ग के तो ढेर शास्त्र हैं। इकट्ठा करो तो सारा घर शास्त्रों से भर जाए। कितना इन पर खर्चा हुआ होगा। अब बाप तो बहुत सहज बताते हैं, सिर्फ बाप को याद करो। तो बाप का वर्षा है ही स्वर्ग की बादशाही। तुम विश्व के मालिक थे ना, भारत हेवन था ना, क्या तुम भूल गए हो? यह भी ड्रामा की भावी कहा जाता है। अब बाप आया हुआ है, हर पाँच हजार वर्ष बाद आते हैं पढ़ाने। बेहद के बाप का वर्षा जरूर स्वर्ग नई दुनिया का होगा ना। यह तो बिल्कुल सिंपल बात है। लाखों वर्ष कह देने से बुद्धि को जैसे ताला लग गया है, ताला खुलता ही नहीं है। ऐसा ताला लगा हुआ है जो इतनी सहज बात भी समझते नहीं है। बाप समझाते हैं एक ही बात है बस, जास्ती कुछ भी पढ़ाना नहीं चाहिए। यहाँ तुम एक सेकंड में किसको भी स्वर्गवासी बना सकते हो, परंतु यह स्कूल है इसलिए तुम्हारी पढ़ाई चलती रहती है। ज्ञान सागर बाप तुम्हें ज्ञान तो इतना देते हैं जो सागर को स्याही बनाओ, सारा जंगल कलम बनाओ तो भी अंत नहीं हो सकता है ना। बाबा ने हमें इतना ज्ञान दे दिया है। ज्ञान को धारण करते कितना समय हुआ है? भक्ति को तो आधा कल्प हुआ है। ज्ञान तो तुमको एक ही जन्म में मिलता है। बाप तुमको पढ़ा रहे हैं नई दुनिया के लिए। उस जिस्मानी स्कूल में तो तुम कितना समय पढ़ते हो? पाँच वर्ष से लेकर बीस बाईस वर्ष तक पढ़ते रहते हो। कमाई थोड़ी और खर्चा बहुत करेंगे तो घाटा पड़ जाएगा ना। बाबा कहते बाप कितना सॉल्वेंट बनाते हैं, फिर इनसॉल्वेंट बन जाते हैं। अभी भारत का हाल देखो क्या है। फलक से समझाना चाहिए, माताओं को खड़ा होना चाहिए। तुम्हारा ही गायन है वंदे मातरम। धरती को वंदे मातरम नहीं कहा जाता है, वंदे मातरम मनुष्य को किया जाता है। बच्चे जो बंधन मुक्त हैं वही यह सर्विस करते हैं। वह भी जैसे कल पहले बंधन मुक्त हुए थे वैसे होते रहते हैं। अबलाओं पर कितने अत्याचार होते हैं। जानते हैं हमको बाप मिला है तो समझते हैं बस अब तो बाप की सर्विस करनी है। बंधन है ऐसे कहने वाले ऋण बकरियां हैं। गवर्नमेंट कभी कह ना सके कि तुम ईश्वरी सर्विस ना करो। बात करने की हिम्मत चाहिए ना। जिनमें ज्ञान है वह तो इतने में सहज बंधन मुक्त हो सकते हैं। जज को भी समझा सकते हो हम रूहानी सेवा करना चाहते हैं, रूहानी बाप हमको पढ़ा रहे हैं। क्रिश्चियन लोग भी कहते हैं लिबरेट करो, गाइड बनो। भारतवासियों से फिर भी उन्हों की समझ अच्छी है।
तुम बच्चों में जो अच्छे समझदार हैं उनको सर्विस का बहुत शौक रहता है। समझते हैं ईश्वरी सर्विस से बहुत लॉटरी मिलनी है। कई तो लॉटरी आदि को समझते ही नहीं है। वहाँ भी जाकर दास दासियाँ बनेंगे। दिल में समझते हैं अच्छा दासी ही सही, चंडाल ही सही, स्वर्ग में तो होंगे ना। बाबा कहते उन्हों की चलन भी ऐसी देखने में आती है। तुम समझते हो बेहद का बाप हमको समझा रहे हैं। यह दादा भी समझाते हैं, अर्थात ब्रह्मा बाबा। बाप इन द्वारा बच्चों को पढ़ा रहे हैं, है ना। शिव बाबा ब्रह्मा बाबा के द्वारा हम बच्चों को पढ़ा रहे हैं। कोई तो इतना भी समझते नहीं है। यहाँ से बाहर निकले खलास, यहाँ पर बैठे भी जैसे कुछ समझते नहीं, बुद्धि बाहर भटकती धक्का खाती रहती है। एक भी भूत निकलता नहीं है। पढ़ाने वाला कौन और बनते क्या हैं? साहूकारों के भी दास दासियां बनेंगे ना। अभी भी साहूकारों के पास कितने नौकर चाकर रहते हैं। सर्विस पर तो एकदम उड़ना चाहिए। तुम बच्चे शांति स्थापन अर्थ निमित्त बने हो, विश्व में सुख शांति स्थापन कर रहे हैं। प्रैक्टिकल में तुम जानते हो हम श्रीमत पर स्थापन कर रहे हैं, इसमें अशांति कोई होनी नहीं चाहिए। बाबा ने यहाँ भी बहुत ऐसे अच्छे अच्छे घर देखे हुए हैं। एक घर में छह सात बहुएं इकट्ठी इतना प्यार से रहती हैं, बिल्कुल शांति लगी रहती है। बोलते थे हमारे पास तो स्वर्ग लगा पड़ा है, कोई खिटखिट की बात नहीं, सब आज्ञाकारी हैं। उस समय ब्रह्मा बाबा को भी सन्यासी ख्यालात थे, दुनिया से वैराग्य रहता था। अभी तो यह है बेहद का वैराग्य, कुछ भी याद ना रहे। बाबा तो नाम सब भूल जाते हैं। बच्चे कहते बाबा आप हमको याद करते हैं। बाबा कहते हमको तो सबको भूलना है, ना विसरो ना याद रहो। बेहद का वैराग्य है ना, सबको भूलना है। हम यहाँ के रहने वाले थोड़े ही हैं, बाप आया हुआ है अपना स्वर्ग का वर्षा देने। बेहद का बाप कहते हैं मुझे याद करो तो तुम विश्व के मालिक बन जाएंगे। यह बैच बहुत अच्छा है समझाने के लिए। बाबा कहते कोई मांगे तो बोलो समझ कर लो। इस बैच को समझने से तुमको विश्व की बादशाही मिल सकती है। शिव बाबा इस ब्रह्मा द्वारा डायरेक्शन देते हैं, मुझे याद करो तो तुम यह बनेंगे। गीता वाले जो हैं वह अच्छी रीति समझ लेंगे। जो देवता धर्म के होंगे कोई कोई प्रश्न पूछते हैं, देवताएं गिरते क्यों हैं? अरे यह चक्र फिरता रहता है, पुनर्जन्म लेते लेते नीचे तो उतरेंगे ना। चक्र तो फिरना ही है। हर एक की दिल में यह आता जरूर है, हम सर्विस क्यों नहीं कर सकते? जरूर मेरे में कोई खामी है, माया के भूतों ने नाक से पकड़ा हुआ है। बाबा कहते अब तुम बच्चे समझते हो हमको अब घर जाना है, फिर नई दुनिया में आकर राज्य करेंगे। तुम मुसाफिर हो ना, दूर देश से यहाँ आकर पाठ बजाते हो। अभी तुम्हारी बुद्धि में है हमको अमर लोक जाना है।
यह मृत्यु लोक खलास हो जाना है। बाप समझाते तो बहुत हैं, अच्छी रीति धारण करना है, इसको फिर उगारते रहना चाहिए। यह भी बाप ने समझाया है, कर्म भोग की बीमारी उथल खाएगी, माया सताएगी, परंतु मूंझना नहीं चाहिए। थोड़ा कुछ होता है तो हैरान हो जाते हैं। बीमारी में मनुष्य और भी भगवान को जास्ती याद करते हैं। बंगाल में जब कोई बहुत बीमार होता है तो उनको कहते हैं राम बोलो राम बोलो। देखते हैं मरने पर है तो गंगा पर ले जाकर हरि बोल हरि बोल करते हैं। फिर उनको ले आकर जलाने की क्या दरकार है? गंगा में अंदर डाल दो ना, कच्छ मच्छ आदि का शिकार हो जाएगा, काम में आ जाएगा। पारसी लोग रख देते हैं तो वह हड्डियां भी काम में आती हैं, है ना। पारसी लोग ऐसे ही छोड़ देते हैं बॉडी को, तो वह पशु पक्षियों के खाने के काम आ जाती है। बाबा कहते तुम और सब बातें भूल, मुझे याद करो। अच्छा, मीठे मीठे सिकी लदे बच्चों प्रति माता पिता बाप दादा का याद प्यार और गुड मॉर्निंग। रूहानी बाप की रूहानी बच्चों को नमस्ते। हम रूहानी बच्चों की रूहानी बाप दादा को दिलवा जान सिकवा प्रेम से नमस्ते नमस्ते नमस्ते। Thank you Baba, love you Baba. धारणा के लिए मुख्य सार है पहला पॉइंट, बंधन मुक्त बनकर भारत की सच्ची सेवा करनी है। फलक से समझाना है कि हमें रूहानी बाप पढ़ा रहे हैं, हम रूहानी सेवा पर हैं, ईश्वरी सेवा की उछल आती रहे। दूसरा पॉइंट है, कर्म भोग की बीमारी व माया के तूफानों में मूंझना व हैरान नहीं होना है। बाप ने जो ज्ञान दिया है उसे उगारते बाप की याद में हर्षित रहना है। बाबा ने आज वरदान दिया, निराकार और साकार दोनों रूपों की यादगार को विधि पूर्वक मनाने वाली श्रेष्ठ आत्मा भव। निराकार और साकार दोनों रूपों की यादगार को विधि पूर्वक मनाने वाली श्रेष्ठ आत्मा भव। बाबा ने विस्तार में समझाया, दीपमाला अविनाशी अनेक जगे हुए दीपकों का यादगार है। आप चमकती हुई आत्माएं दीपक की लौ मिसल दिखाई देती हो, इसलिए चमकती हुई आत्माएं दिव्य ज्योति का यादगार स्थूल दीपक की ज्योति में दिखाया है। तो एक तरफ निराकारी आत्मा के रूप का यादगार है, दूसरी तरफ आपके ही भविष्य साकार दिव्य स्वरूप लक्ष्मी के रूप में यादगार है। बाबा कहते यही दीपमाला देव पद प्राप्त करती है। तो आप श्रेष्ठ आत्माएं अपना यादगार स्वयं ही मना रहे हो।
बाबा ने आज स्लोगन में कहा, नेगेटिव को पॉजिटिव में चेंज करने के लिए अपनी भावनाओं को शुभ और बेहद की बनाओ। तो क्या कहते बाबा, अगर नेगेटिव को पॉजिटिव में चेंज करना है तो हमारी भावनाएं कैसी होनी चाहिए? शुभ और बेहद की। तो शुभ और बेहद की भावना वाला कभी भी नेगेटिव संकल्प कर ही नहीं सकता। तो ये है मीठे बाबा की मीठी मीठी मुरली। ओम शांति।